Hello dear students, I hope आप फिट होंगे, फाइन होंगे, मजेदार भी होंगे और आपकी पढ़ाई भी बहुत ही धमाकेदार चल रही होगी। जैसा कि आपको पता है कि हम फर्स्ट चैप्टर को पढ़ रहे हैं, some basic concept of chemistry, और हमने काफी टॉपिक्स को कवर कर लिया है। जो आज का हमारा टॉपिक है वो है Avogadro's hypothesis. तो यहाँ पे एक बात समझना, Avogadro hypothesis की यदि हम बात करें सिंपल, तो इन्होंने क्या बोला था, इन जनरल मैं बता देता हूं कि वॉल्यूम जो होता है, volume is directly proportional to the N. N मतलब नंबर ऑफ एटम्स भी लिख सकते हो या आप नंबर ऑफ मोल्स ले लो, है ना। ब-, कब होगा ये? ये तब होगा जब कांस्टेंट टेम्परेचर होगा, कांस्टेंट टेम्परेचर होगा एंड प्रेशर पे। इस बात को ध्यान रखना। जैसे मान लो हम लिखते हैं यहाँ पे, है ना, H two plus I two gives two H I. ध्यान से देखना, टू एच आई। यदि अब हम बात करें यहाँ पे एच टू की हम बात करते हैं तो एक बात ध्यान रखना, वन वॉल्यूम एच टू का ले लिया, वन वॉल्यूम आयोडीन का ले लिया, तो हमें दो वॉल्यूम क्या मिल रहा है, हाइड्रोजन आयोडाइड मिल रहा है। ठीक है, ये बात क्लियर। अब हम बोलें एक मोल हमने इसको ले लिया हाइड्रोजन, एक मोल हमने आयोडीन ले लिया, ठीक है, तो हमें क्या मिल रहा है, दो मोल एच आई मिल रहा है। ठीक है, ये बात क्लियर। तो इस तरीके से आप समझ सकते हैं, या फिर आप ऐसे भी समझ सकते हैं, दस वॉल्यूम इसका ले लिया, इसका भी दस वॉल्यूम ले लिया, तो कितना मिला आपको, ट्वेंटी वॉल्यूम मिलेगा। बोलो भाई क्लियर। तो इस तरीके से इसी को क्या बोलते हैं हम, Avogadro hypothesis बोलते हैं। ये बर्जीलियस ने दिया था। किसने? बर्जीलियस ने दिया था। तो लिखा हुआ भी है, आप देख सकते हैं, जो Berzelius stated that under similar condition of temperature and pressure equal volume of all gases contain the num-, same number of atoms। मतलब क्या करेगा, contain same number of atoms को कंटेन करेगा। जैसे मान लो आप लिखा हुआ है यहाँ पे hydrogen plus chlorine equal to hydrogen chloride, या हम इसको ऐसे भी लिख सकते थे H two plus I, sorry I two क्यों ले रहे हैं हम यहाँ पे, H two plus C L two gives two S C L. ठीक है, अब देखो वन वॉल्यूम वन वॉल्यूम, ये कितना हो गया, टू वॉल्यूम। ठीक है, अब देखो आपने लिखा यहाँ पे एन एटम्स लिए, इसके कितने एटम्स लिए, एन एटम्स लिए, तो आप लिख रहे हो यहाँ भी एन एटम्स ले रहे हो, तो ये कितना मिल रहा है आपके, बोलो, ये आपको मिल रहा है टू एन, कंपाउंड एटम मिल रहे हैं, ठीक है। आप यहाँ पे वन एटम लोगे तो ये भी वन एटम लोगे तो ये कितने मिलेंगे, टू कंपाउंड एटम मिलेंगे। आप यहाँ पे हाफ एटम लोगे, यहाँ भी एटम हाफ एटम लोगे तो ये कितना मिलेगा, ये सिंपल आपको वन कंपाउंड एटम मिलेगा, ठीक है। इस बात को ध्यान रखना। ये भाई यहाँ पे लिखा हुआ है, मैं पहले बता दे रहा हूँ, ये यहाँ पे है, ये थोड़ा सा यहाँ पे मिसप्रिंट हो गया है। ये बात क्लियर सभी को, बोलो ये बात क्लियर। तो ये Avogadro hypothesis था, सिंपल। आपको यहाँ भी लिखा हुआ है, देखो आप देख सकते हैं यहाँ भी लिखा हुआ है कि जो वॉल्यूम है is directly proportional to number of atoms at constant and constant temperature and pressure. तो लिखा हुआ है under similar condition of temperature and pressure equal volume of all gaseous contain equal number of molecules. तो देखो एटम के लिए बात की थी, अब यहाँ पे इन्होंने मॉलिक्यूल के लिए बात कर ली। मॉलिक्यूल की बात करें तो देखो सिंपल यहाँ पे जो लिखा हुआ है volume is directly proportional to N, N यहाँ पे क्या है, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स, ठीक है। अब देखो लिखा हुआ है हाइड्रोजन वन वॉल्यूम लिया, क्लोरीन वन वॉल्यूम लिया, तो टू वॉल्यूम क्या मिल गया, हाइड्रोजन क्लोराइड मिल गया। एन मॉलिक्यूल आपने क्या लिए, हाइड्रोजन लिए, एन मॉलिक्यूल क्लोरीन से रिएक्ट किया, टू एन मॉलिक्यूल मिल गया हाइड्रोजन क्लोराइड। इसलिए वन मॉलिक्यूल, वन मॉलिक्यूल क्या मिल गया, टू मॉलिक्यूल मिल गया hydrogen chloride. One atom, one atom तो वन मॉलिक्यूल मिल गया आपको हाइड्रोजन क्लोराइड। तो आप देख सकते हो सिंपल इस तरीके से डायग्राम भी समझाया गया हुआ है। क्या समझाया हुआ है, देखो वन वॉल्यूम आपने हाइड्रोजन लिया, ठीक है, और वन वॉल्यूम आपने कितना लिया, two volume hydrogen, one volume oxygen, तो क्या मिल गया यहाँ पे, देखो two volume of water vapour मिल गया। सिंपल आप इस तरीके से एग्जाम्पल समझ सकते हो। तो मैं लिख देता हूं यहाँ पे सिंपल, इसका मतलब रिएक्शन क्या है ये मैं लिख देता हूं, H two plus O two gives two H two O, तो यहाँ पे क्या है टू, देखो भाई है ना, इस तरीके से दो वॉल्यूम हाइड्रोजन, एक वॉल्यूम आपका सिंपल हमने क्या लिया ऑक्सीजन, तो दो वॉल्यूम क्या मिला हमें, वाटर वेपर मिल गया है। तो I hope आपको ये बात भी क्लियर हो गई होगी। इसी के साथ ये टॉपिक होता है यहीं पे समाप्त। मिलते हैं अपन इसी प्रकार के नेक्स्ट टॉपिक में। जब तक के लिए आप पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। All the best.